तो अब तक हमने 2.1 को कवर कर लिया, इनमें जितने भी क्वेश्चन हैं सभी को कंप्लीट कर लिए हैं। तो अगर हम आपसे कोई क्वेश्चन पूछ दें कि बताओ ये क्वेश्चन सॉल्व कीजिए आप मेरे सामने में, तो आप नहीं कर पाएंगे I think, because आपने प्रैक्टिस नहीं किए हैं। और आपको मालूम है कि मैथमेटिक्स में प्रैक्टिस I mean खुद से Rivision करना बहुत ज़रूरी होता है, तभी आप कोई भी क्वेश्चन को कवर कर पाएंगे, टच कर पाएंगे। हमने सोचे हैं कि भाई आपने तो प्रैक्टिस किए नहीं, अगर हम कोई भी क्वेश्चन पूछ दें आपसे या कोई भी लाइक कोई भी ऑब्जेक्टिव ही क्यों ना पूछते हैं। देखिए हम आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी दिखाते हैं, लाइक, लाइक ये वाला ऑब्जेक्टिव आप देखिए, ठीक है, टेन इनवर्स वन इतना इक्वल टू क्या होंगे, ऑब्जेक्टिव है। तो अगर हम आपसे ये क्वेश्चन पूछ दें आप नहीं बता पाओगे, अगर बता भी दिए तो आप ज़्यादा टाइम लगाएंगे, आपको उतना टाइम नहीं देना है। ऐसे सब क्वेश्चन को एक मिनट के अंदर ही ऑप्शन चूज करना है, बट कैसे वो भी बताएंगे इसी वीडियो में। एंड हमने यही सोचे कि आपने तो प्रैक्टिस करते नहीं हो, Rivision खुद से नहीं करते हो, तो क्यों ना हम आप सभी को Rivision एंड प्रैक्टिस करवाएं, ठीक है। तो इसीलिए हम सोचें ये कंप्लीट हो गया चैप्टर, तो अब हम आपको प्रैक्टिस एंड Rivision करवाएंगे वीडियो के साथ। तो बने रहे हैं वीडियो पे एंड तक। बट आगे बढ़ने से पहले भाई का नाम जान लीजिए, लाइक मैं गुलशन शर्मा आपके अपने ही बिहार मुंगेर भागलपुर से। चैनल पे नए हैं तो भाई सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको ऐसे ही मैथमेटिक्स इंपॉर्टेंट टॉपिक मिलता है और मिलते रहेंगे। हम आपको Rivision करा रहे हैं, ठीक है, रिवाइज हो जाएंगे इस वीडियो से। इस वीडियो हम क्या क्या सीखेंगे पहले हम आपको वही बता देते हैं, ताकि आपका कंफ्यूजन डाउट जो है वो क्लियर हो जाए। इस वीडियो में हम ऐसे वाले क्वेश्चन, I mean यहाँ पे टेन का फंक्शन रहे या साइन का फंक्शन रहे, कुछ भी रहो, यहाँ पे कोई भी रहेंगे, वन या वन बाई टू या वन बाई टू या फिर वन बाई रूट टू या रूट थ्री बाई टू, कुछ भी रहेंगे ना, तो ऐसे सब क्वेश्चन को हम ऑब्जेक्टिव एंड सब्जेक्टिव यहाँ पे कंप्लीट होंगे अभी के अभी, ठीक है। ऑब्जेक्टिव में आए तो कैसे बनाएंगे, सब्जेक्टिव में आए तो एग्जाम में कैसे बनाए ताकि हम दो अंक ले पाएँ, तो वो सब हम इस वीडियो में आपको बताएंगे बहुत ही कम टाइम में। तो सबसे पहले हम सब्जेक्टिव के लिए सॉल्व कर रहे हैं भाई, इसे वाले क्वेश्चन को सबसे पहले हम लेट करेंगे। Alpha beta gamma light theta कुछ भी यहाँ पे सपोज कर लेंगे माना, ओके। इसके बाद आप यहाँ पे लिख सकते हो ऐसे वाई से, I mean माना भी हिंदी में लिख सकते हो। इसके बाद हमारा तात्पर्य होता है कि इनवर्स को कैंसिल करना, तो टेन इनवर्स को अगर हम इस इक्वल के इस साइड कर देना तो इनवर्स कैंसिल हो जाएंगे। हमेशा आपको ऐसा ही करना है। टेन इनवर्स को इस साइड किया तो टेन हो गया, इनवर्स कैंसिल आउट हो गया, अल्फा है तो अल्फा, यहाँ पे कुछ नहीं बचा तो भैया वन तो बचा ना, वन बचा। अगर यहाँ पे वन बाई टू होता तो वन बाई टू, अगर यहाँ पे वन बाई रूट टू होता तो वन बाई टू रूट टू लिखे जाते हैं, कंप्लीट ना। अब देखिए देयरफॉर अब यहाँ पे फंक्शन किसका है बताओ मुझे, फंक्शन किसका भैया टेन का है, तो टेन में वन कितने डिग्री का मान आता है, फिर से रिपीट, फंक्शन किसका है टेन का, टेन में वन कितना डिग्री का मान आता है, तो आपको मालूम है टेन में वन जो आता है वो टेन पैंतालीस डिग्री का मान होता है, I mean tan forty five degree it's a value one. आप टेंथ क्लास से पढ़ाई करते आ रहे हैं, फिर भी आपको ना मालूम हो, क्योंकि बहुत सारे डियर स्टूडेंट्स भूल जाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो टेन में वन होता है पैंतालीस डिग्री का मान। अब बहुत सारे डियर स्टूडेंट इस टेबल को नहीं जानते हैं, तो इसीलिए इस टेबल पर हम एक स्पेशल वीडियो बना रखे हैं ट्रिक के साथ। अगर आप उस वीडियो को देख लेते हैं तो आप अच्छे से टेबल को सीख जाएंगे, कभी नहीं भूलेंगे। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप पर डिपेंड, आप देख सकते हो या नहीं भी देख सकते हो, बट हम रिकमेंड करेंगे आप वीडियो को देखा कीजिए। जो भी हम रिकमेंड करते हैं आपकी ये वीडियो आप देखिए तो आप देख लिया करो, ठीक है। यहाँ देखिए टेन, यहाँ पे लिखेंगे टेन पैंतालीस डिग्री इक्वल टू यहाँ पे टेन अल्फा। अब हम ये कैसे लिख दिए भैया, देखिए यहाँ पे लास्ट बार सिखा रहे हैं ऐसे वाले क्वेश्चन, फिर नहीं बताएंगे, फिर हम 2.2 में चले जाएंगे। तो वन इक्वल टू हम जानते हैं टेन पैंतालीस डिग्री, अगर यहाँ पे वन बाई टू रहता है या वन बाई रूट थ्री होता है, जो भी रहता है ना, तो वहाँ पे हम लिखे जाते हैं इतना इक्वल टू, ठीक है। आप यहाँ कह सकते हो कि वन इक्वल टू होता है टेन फोर्टी फाइव डिग्री, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए डिग्री में है, डिग्री को हम रेडियन में कन्वर्ट करते हैं, I think आपको हम बताए थे ऐसे करते हैं, ये सीखिए। यहाँ देखिए यहाँ पे क्या है, टेन है तो टेन यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। बट ये 45 डिग्री को हम रेडियन में कैसे लिखते हैं भाई, पाई बाय फोर लिख देते हैं, तो टेन पाई बाय फोर हम यहाँ भी लिख सकते हैं, tan pi by four equal to यहाँ पे क्या है, टेन अल्फा है। अब टेन टेन कंपेयर करेंगे, I mean same to same है तो ये कैंसिल हो जाते हैं, एंगल एंगल इक्वल टू लिखे जाते हैं, आप दसवीं क्लास से भी जानते हो। तो यही हो गया alpha equal to pi by four, ये हम यहाँ पे वैल्यू पुट कर देंगे तो हमारा आंसर हो गया। तो आप यहाँ से ऐसे भी कह सकते हो कि tan inverse one, tan inverse one equal to alpha की वैल्यू निकाल के रखे हैं पाई बाय फोर, ये हमारा फाइनल आंसर। एक आपके लिए भी देंगे तो आप हमें बताओगे कमेंट बॉक्स में। बट आइए अब ऑब्जेक्टिव पे देख लेते हैं। तो ये रहा सब्जेक्टिव के लिए, ऑब्जेक्टिव पे देख लेते हैं। अगर एंगल यहाँ पे माइनस होता, I mean अगर एंगल यहाँ पे माइनस में होता तो वो हम नेक्स्ट वीडियो में लाएंगे, इस वीडियो हम पॉजिटिव वाला सिखाएंगे। एक और सब्जेक्टिव क्वेश्चन को सीखिए, then objective पे जाएंगे। सबसे पहले यहाँ पे वाई से हमने माना, आप अल्फा बीटा गामा लाइक वो आप पर डिपेंड, आप यहाँ पे क्या सपोज करते हो। ओके, तो यहाँ पे क्या करेंगे भैया, कॉट इनवर्स को इक्वल के इस साइड करेंगे, लाइक यहाँ पे क्या बचेगा रूट थ्री इक्वल टू, अब इस कॉट इनवर्स को इक्वल के इस साइड कर दिया तो मिल गया कॉट वाई है तो वाई। ओके, अगर यहाँ पे थीटा होता थीटा, अल्फा तो अल्फा, बीटा तो बीटा। अब यहाँ पे फंक्शन किसका है भैया, फंक्शन किसका है, कॉट का। तो कॉट में बताओ हमें रूट थ्री का मान कितना डिग्री का मान होता है, तो कॉट तीस डिग्री का मान होता है रूट थ्री। तो आप यहाँ पे कह सकते हो कि thirty degree equal to thirty को हम लिख सकते हैं pi by six, pi by six equal to होता है कॉट, सॉरी कॉट, कॉट में कॉट तीस degree equal to I mean cot pi by six equal to होता है रूट थ्री। ओके, आप देख सकते हो। आप फिर से हम रिकमेंड आपको कर रहे हैं, सजेस्ट कर रहे हैं कि आप ये वाला वीडियो जरूर देखिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। ओके, हाँ क्या दिखाने आए थे, कॉट का कहाँ रहा, कॉट, कॉट रूट थ्री का मान देखिए, कॉट तीस डिग्री का मान होता है रूट थ्री, ओके। तो यहाँ पे कॉट तीस की जगह पर हम लिखेंगे cot pi by six, cot pi by तीस का, सॉरी कॉट पाई बाय सिक्स का मान होता है root three equal to cot y. Compare किया कॉट कॉट ऐसे कैंसिल नहीं कीजिएगा, नहीं तो सारा मामला गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। मन में ही कैंसिल करना है। Pi by six equal to y, ये हमारा फाइनल आंसर हो गया। आप यूँ कह सकते हो कि pi by six equal to y का मान ये रख सकते हो, ठीक है। तो यहीं रहने दीजिए आप, फिलहाल इतना ही काफ़ी है सीखने के लिए। एंड प्रीवियस वीडियो देख लीजिएगा, ठीक है। Part one, part two, part three and part four video तक हमने कवर किया है। प्रीवियस वीडियो आप जरूर देखा कीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। ऑब्जेक्टिव की बात करते हैं, हम आपको सब्जेक्टिव एंड ऑब्जेक्टिव दोनों सिखाएंगे। देखिए ऑब्जेक्टिव में रहे ना ऐसे सब क्वेश्चन, तो आपको क्वेश्चन देखिए ऑप्शन चूज करना है, ज़्यादा टाइम नहीं देना है। कैसे ऐसे, सबसे पहले क्या देखेंगे भाई, फंक्शन किसका है टेन, तो सबसे पहले फंक्शन टेन का देखेंगे, देन उसका एंगल देखेंगे, इन्वर्स को भूल जाना है। एंगल क्या है भैया वन, तो वन जो है वो फंक्शन किसका है टेन का, तो ये जो वन है वो टेन में कितने डिग्री का मान होता है, फिर से हम रिपीट करना है, ये जो वन है यहाँ पर, ये वन हमारा टेन में कितने डिग्री का मान होता है, तो टेन में 45 डिग्री का मान होता है, कितने डिग्री का, 45 डिग्री का, तो यही 45 हमारा आंसर हो गया। अब 45 को कैसे लिखेंगे भैया, पाई बाय फोर लिखेंगे, ठीक है, बिकॉज पाई इक्वल टू एक सौ अस्सी डिग्री, ओके। तो पाई बाय फोर कहाँ है, यहाँ आंसर हो गया, ठीक, आप देख सकते हो टेन में वन पैंतालीस डिग्री का मान होता है, तो ये जो ये है ना मान, यही हमारा आंसर हो गया, बट इसको हम पाई बाय फोर लिखे हैं रेडियन में, और रेडियन में ही रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए लाए हैं डी स्टूडेंट जी, देखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट के कैटेगरी में रखे गए हैं ऐसे सब क्वेश्चन। भैया क्वेश्चन कह रहा है कॉस इनवर्स, यहाँ पे क्या है रूट थ्री बाई टू। अब देखिए हमने क्या बताया आपको कि फंक्शन देखना है देन एंगल देखना है, तो सबसे पहले फंक्शन देख लिए कॉस का, ठीक। अब कॉस का सबसे पहले फंक्शन देखेंगे, फिर से हम रिपीट करें, ध्यान से सुनिए। सबसे पहले फंक्शन देखेंगे किसका है भैया, कॉस का, अगर यहाँ पे प्लस है तो ठीक है, इस वीडियो में हम प्लस की बात कर रहे हैं, माइनस वाला भी बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, सब्सक्राइब करके रखिएगा। हाँ, तो फंक्शन किसका, कॉस का, तो कॉस का फंक्शन है, तो कॉस में रूट थ्री बाई टू कितना डिग्री का मान आता है, बताओ मुझे, बताओ मुझे। कॉस में, कॉस में ही फंक्शन कॉस के, तो पहले फंक्शन देखेंगे कॉस में, कॉस में रूट थ्री बाई टू कितना डिग्री का मान होता है भैया, तो देख सकते हो कॉस में रूट थ्री बाई टू कहाँ है, कहाँ है, तो यहाँ है। तो कॉस में रूट थ्री बाई टू कितना डिग्री का मान, तीस डिग्री का मान होता है, तो यही हमारा तीस आंसर हो गया, तीस आंसर हो गया। बट तीस यहाँ पे क्या है, यहाँ पे रेडियन में है, तो तीस को रेडियन में खोजिए, तीस डिग्री को रेडियन में खोजिए, कितना हो गया, पाई बाय सिक्स हो जाता है, ठीक है। तो पाई बाय सिक्स कहाँ है, यहाँ है, तो ऑप्शन नंबर ए। तो क्वेश्चन देख के ही ऑप्शन चूज करना है, बस देखना है फंक्शन कॉस का, हाँ कॉस में रूट थ्री बाई टू कितना डिग्री का मान, तो तीस डिग्री का मान, वही तीस आंसर हो गया, ठीक है। बस इसके लिए एक शर्त है कि ये वाला आपको याद अच्छी तरह से होनी चाहिए। तो कैसे होंगे भैया, तो इस पर हम वीडियो बना रखे हैं, फिर से हम तो रिपीट किए हैं, तो ये वीडियो देखो, ट्रिक सीखो, मन में याद रखो और ऑप्शन चूज करते जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट जी, हमारे एंड आपके सामने देख सकते हो, ठीक है। क्वेश्चन देख सकते हो भैया, क्वेश्चन कह रहा है कोसेक इनवर्स टू। अब फंक्शन किसका है, सबसे पहले हम आपको क्या बताएं ऑब्जेक्टिव में देखने के लिए, ये सब क्वेश्चन इग्नोर नहीं कीजिएगा, भी भी आई है यार, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो सबसे पहले फंक्शन देखेंगे, फंक्शन कोसेक है। अब कोसेक में टू मालूम रहेंगे आपको तभी ना, इसलिए बोले वीडियो देखिए कि कोसेक में टू कितना डिग्री का मान होता है, जल्दी बताओ मुझे। कोसेक में टू कितना डिग्री का मान होता है डियर स्टूडेंट जी, जल्दी बताओ मुझे। तीस का होता है, आप देख सकते हो लाइक हम तो अपने मन से, हाँ हाँ सच में देखिए तीस का मान होता है। कोसेक में टू तीस का मान होता है, तो यही हमारा तीस आंसर हो गया। तो तीस खोजिए कहाँ है, तीस यहाँ है, पाई बाय सिक्स मतलब तीस होता है, ठीक है। जैसे कि एग्जाम में ऐसे ऐसे क्वेश्चन आए तो आप अच्छे से वहाँ पे परफॉर्म्स कर पाएंगे, बहुत ही कम टाइम में ऑब्जेक्टिव का ऑप्शन चूज कर पाएंगे, आप अच्छे से सीख गए होंगे। आइए आपके लिए हम कुछ, ठीक है, क्वेश्चन देते हैं, आप कमेंट में जल्दी से बना के बताओ। ऑब्जेक्टिव की तरह आप देख के क्वेश्चन सॉल्व कीजिए। क्वेश्चन देखते ही ऑप्शन यहाँ पे आप बताइए क्या होंगे, एक का, दो का, तीन का कमेंट।